नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अगर आपको कोई जॉब चाहिए तो उसके लिए आपको resume देना होता है। तो सिंपली अगर आपके पास घर पे लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं है तो आप resume कैसे बना सकते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं यही आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना resume अपने mobile से भी बना सकते हैं, वो भी एक मिनट के अंदर। चलिए सीखते हैं कैसे बनाते हैं। तो सिंपल आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है resume ग्राउंड। ये देख लीजिए सबसे ऊपर वाला है ना ये, इसी को सर्च कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे सर्च कर लिया गूगल पे। तो देख लीजिए यहाँ पे आपको पहली वेबसाइट कुछ इस तरीके से दिख जाएगी, जो लिखा हुआ है ना resume ground, create free resume in just a minute. ठीक है, सिंपली इसको अब आपको ओपन कर लेना है। देखिए कुछ जो ये वेबसाइट है ये कुछ इस तरीके की दिखाई देगी। इसके अंदर सिंपली आपको क्रिएट नाउ का जो बटन देख रहे हैं, सिंपल इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो resume से रिलेटेड आपको यहाँ पे जो डिटेल्स हैं वो यहाँ पे फिल करनी होगी। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ फटाफट से इस डिटेल को फिल आउट कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स, जो यहाँ देखिए मैंने यहाँ अपना नाम, हाउस नंबर, लैंडमार्क, एरिया और स्टेट और पिन कोड मैंने यहाँ पे फिल आउट कर लिया है। और एक चीज़ का आप ध्यान ये रखिएगा, देखिए जहाँ पे ये इस तरीके का स्टार आपको दिख रहा है ना, तो ये स्टार वाला जो इनपुट है यहाँ पे आपको लिखना कंपलसरी है, मतलब इसके अंदर आपको कुछ लिखना होगा। जैसे कि देखिए ये लैंडमार्क आप देख रहे हैं, इस पे यहाँ पे देखिए स्टार नहीं लगा है। तो अगर आपका कोई लैंडमार्क या नियर बाय या गली नंबर नहीं है तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल मैंने यहाँ पे अभी देखिए मोबाइल नंबर तक इस तरीके से फिल आउट कर लिया है। अब देखिए अभी आपसे पूछ रहा है what is your profile. Profile का मतलब क्या होता है जरा उसको समझिएगा। जैसे कि आप कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब के लिए जा रहे हैं तो सिंपली आपको यहाँ लिखना होगा I am a computer operator. मतलब यहाँ पे सिंपल आप लिख दीजिएगा I am a computer operator. यहाँ पे आपको I am लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप वेबसाइट डेवलपर हैं तो आप सिंपल यहाँ लिख सकते हैं वेबसाइट डेवलपर, इस तरीके से आप यहाँ टाइप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप नहीं इस तरीके से लिखना चाहते हो तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो प्रोफाइल के ऊपर जो स्टार है वो नहीं बना है। ठीक है, सिंपली फ़िलहाल के लिए मैं भी इसे खाली छोड़ देता हूँ। नेक्स्ट देख लीजिए एकेडमिक क्वालिफिकेशन आपसे पूछी जा रही है, मतलब आपने टेंथ कहाँ से की, ट्वेल्थ की कि नहीं की, ग्रेजुएशन किया या नहीं किया, तो उसको आप यहाँ पे फिल कर लीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए सिर्फ अभी एक ही रो आ रहा है लिखने के लिए। अगर आप चाहते हैं टेंथ भी ऐड करना, ट्वेल्थ भी ऐड करना और ग्रेजुएशन भी ऐड करना, तो सिंपल देख रहे हैं ये ऐड रो का बटन, सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए एक और रो इस तरीके से आ जाएगी, जिसमें आप ट्वेल्थ का जो भी आपका है, कहाँ से आपने पास किया, उस चीज़ को आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आप एक बार और क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थर्ड वाले रो में आप अपनी ग्रेजुएशन के बारे में डाल सकते हैं। ठीक है, अगर आपको कट करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, कट हो जाएगा। ठीक है, सो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी। तो फटाफट से पहले मैं अकेडमिक क्वालिफिकेशन अपनी यहाँ पे डाल देता हूँ।
सो फाइनली देखिए मैंने यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ इस तरीके से डाल दिया है। अब देखिए नेक्स्ट आपसे यहाँ पूछा जा रहा है अदर क्वालिफिकेशन। अदर क्वालिफिकेशन में आपको क्या डालना होगा? अदर क्वालिफिकेशन में आपको ये डालना होगा जैसे कि आपने कोई कंप्यूटर कोर्स किया है तो उसके बारे में आप यहाँ लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, या फिर अगर आपने टैली किया है तो आप टैली डाल सकते हैं, अगर आपने एच टी एम एल किया है तो आप एच टी एम एल डाल सकते हैं, एडवांस एक्सेल किया है तो एडवांस एक्सेल डाल सकते हैं। मतलब जो भी चीज़ें आपने की हैं उसको आप यहाँ पे फिल आउट कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। और फिर मैं इसके अंदर एक और ऐड रो करूँगा और इसके अंदर मैं अपना टैली भी डाल देता हूँ। टैली प्राइम भी मैंने इसे यहाँ पे किया हुआ है तो मैं इसको भी यहाँ पे इस तरीके से पास कर दूँगा टैली प्राइम, ठीक है। उसके बाद देखिए आपसे पूछा जा रहा है वर्क एक्सपीरियंस, ठीक है। यहाँ देखिए ऊपर वर्क एक्सपीरियंस, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो डाल दीजिएगा, ठीक है। और अगर नहीं है तो सिंपल आप यहाँ पे फ्रेशर टाइप कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल के लिए फ्रेशर इस तरीके से राइट कर देता हूँ। नेक्स्ट इसके बाद आपसे पूछा गया है जेंडर मेल फीमेल या फिर अदर, तो आप जो भी हैं वो डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपसे फादर नेम पूछा गया है तो सिंपल फादर नेम आपको डाल देना है। और यहाँ पे नेक्स्ट देखिए ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी डाल देना है। तो मैं father name email ID fill कर लेता हूँ। सो देखिए फ्रेंड्स, मैंने फादर नेम ईमेल आईडी यहाँ पे पास आउट कर लिया है। अब आपको डेट ऑफ बर्थ इसमें एंटर करना है। तो डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के लिए सिंपली इसमें आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका कैलेंडर ओपन हो जाएगा। यहाँ ऊपर देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी टू लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप ईयर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना ईयर डाल देता हूँ कि मेरा कब डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे है। तो मेरा है नाइनटीन नाइन्टी नाइन और अगस्त का महीना है, अगस्त और सेवन डे है, ठीक है, सात अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। इस तरह सेलेक्ट कर लेंगे और सेट पे क्लिक कर देंगे तो ये डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आ जाएगी कुछ इस तरीके से। उसके बाद देखिए आपसे पूछा गया है लैंग्वेज नॉन, कि आप कौन कौन सी लैंग्वेज जानते हैं। तो सिंपल मैं हिंदी इंग्लिश जानता हूँ, तो यहाँ पे सिंपली राइट कर दूँगा हिंदी एंड इंग्लिश। नेशनैलिटी क्या है, इंडियन है। मैरिटल स्टेटस आप डाल दीजिएगा अनमैरिड या फिर मैरिड अगर आप हैं तो इस तरीके से आप यहाँ पे टाइप कर लीजिएगा, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे हमने सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन थी उसको यहाँ पे फिल आउट कर लिया है। सिंपल अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल क्रिएट Resume का जो बटन देख रहे हैं इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो सिंपल देखिए मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ पे आपका जो Resume है वो क्रिएट हो गया, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन भी आ गया डाउनलोड योर Resume, ठीक है। सिंपल आप इस पर आप क्लिक करिएगा, जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे देखिए Resume डाउनलोड कर लीजिएगा इस तरीके से। और जैसे ही डाउनलोड होगा आपका Resume कुछ इस तरीके से देख लीजिए यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो देखिए एकदम परफेक्ट जो Resume है वो आपका यहाँ पे बन के तैयार हो गया है और ये पीडीएफ के अंदर है। खास बात तो ये है कि ये पीडीएफ में है और आप इस Resume को अब किसी भी कंपनी के अंदर सेंड कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे चाहे ईमेल पे, जहां आप सेंड करना चाहें वहां आप इसे सेंड कर सकते हैं। और देखिए एकदम परफेक्ट ये बन के आया। ऐसा ही Resume आप अपने दुकान पे जा कर के बनवाते हैं, वहाँ उनको पैसे देते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर एक ख़ास बात मैं आपको ये भी बता देता हूँ, बाय द वे फ्यूचर में अगर आपको इस resume में कुछ अपडेट करना है तो वो आप कैसे करेंगे, मैं वो बता देता हूँ आपको। बैक आइएगा, देखिएगा जहाँ से आपने ये resume डाउनलोड किया है ना, लिखा है ना your resume download your resume, इसी के ऊपर देखिए यहाँ पे एडिट योर डिटेल का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा। ये देखिए ये एडिट योर डिटेल का ऑप्शन, ठीक है। सिंपल आप इस पर क्लिक करके क्या कर सकते हैं, अपनी डिटेल्स एडिट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कुछ भी आपको एडिट करना हो, जैसे मेरे को phone number by the way edit करना है, या फिर मेरे को इसमें प्रोफाइल मैंने पहले जो ऐड नहीं की थी वो ऐड करना है, तो सिंपल मैं प्रोफाइल जैसे ऐड कर देता हूँ। यहाँ जैसे मैं राइट कर देता हूँ वेब डेवलपर, ठीक है, कुछ इस तरीके से, okay, D V E L O P E R, ठीक है, कुछ इस तरीके से देखिए मैंने ऐड कर दिया। अब सिंपली मैं अपडेट यहाँ पे कर देता हूँ, ओके, अपडेट Resume पे क्लिक करता हूँ, देखिए लिखा आ गया अपडेट सक्सेस, ठीक है। अब देखिए दोबारा से मैं resume डाउनलोड करता हूँ और देखिएगा जो मैंने वहाँ पे वेब डेवलपर ऐड किया है वो देखिए मेरे resume में आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे आ गया I am web developer, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, इस resume को किसी भी वक्त डाउनलोड कर सकते हैं, कभी भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और है ख़ास बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो ये देखिए यहाँ पे, जैसे कि अभी आपने resume डाउनलोड कर लिया, रख लिया, ठीक है। बाय द वे फ्यूचर में आपसे ये resume कहीं खो जाता है तो क्या आप दोबारा से इस वेबसाइट पे आके दोबारा से बनाएंगे? नहीं, यहाँ पे अब आपको दोबारा से आके दोबारा से resume बनाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपको क्या करना होगा, आपको लॉगिन करना होगा इस वेबसाइट पे आकर। जैसे कि देखिए अभी तो ऑलरेडी यहाँ लॉगिन हो रखा है, तो देखिए आपका प्रोफाइल एक तरीके से ये ओपन हो गया है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ थ्री डॉट्स पे ऐसे क्लिक करेंगे और मैं यहाँ पे देखिए लॉग आउट कर देता हूँ पहले तो कुछ इस तरीके से, तो लॉग आउट हो गया। जब आप फ्यूचर में आएंगे वापस से resume बनाने तो सिंपल आप क्रिएट नाउ पे ना क्लिक करेंगे, बल्कि यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और लॉगिन करेंगे। क्या करेंगे, लॉगिन करेंगे। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ लॉगिन पे, यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। चलिए मैं डाल देता हूँ। सो देखिए मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ डाल दिया। अब जैसे ही देखिए मैं लॉगिन नाउ पे क्लिक करूँगा, वैसे ही फिर से मेरा प्रोफाइल ओपन हो जाएगा और यहाँ से मैं अपने resume को दोबारा से डाउनलोड कर सकता हूँ। और आप चाहें तो अपने resume को डायरेक्टली यहाँ पे व्हाट्सएप पे क्लिक करके व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं, जहाँ चाहें वहाँ शेयर कर सकते हैं, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में अब आ गई होंगी। अब एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे resume के लिए आपके लिए एक वेबसाइट भी ऑलरेडी इस वेबसाइट ने बना के दे दिया है। देखिए यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे ना ओपन योर वेबसाइट के ऊपर, तो देखिए आपके लिए ये आपकी खुद की वेबसाइट यहाँ पे क्रिएट हो गई है। देख लीजिए कुछ इस तरीके की, ये देख रहे हैं। सिंपल यहाँ पे आपका सारी डिटेल रहेंगी, आपने क्या क्या अकेडमिक क्वालिफिकेशन है वो सारी चीज़ें यहाँ रहेंगी, आपकी अदर क्वालिफिकेशन क्या है वो भी देखिए यहाँ रहेगी, आपका क्या वर्क एक्सपीरियंस है वो भी यहाँ रहेगा, आपकी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो भी यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। मतलब ओवरऑल आपके लिए ये एक वेबसाइट दे दी गई है जिसे कि आप किसी के साथ शेयर कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, जिसे कि हम बोलते हैं पोर्टफोलियो वेबसाइट, ठीक है। यहाँ पे देखिए डाउनलोड Resume का बटन भी दिया हुआ है, चाहे तो आप यहाँ से भी अपना जो resume है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर किसी को ये वेबसाइट आपको शेयर करनी है तो सिंपल आपको क्या करना होगा, ये देखिए शेयर योर पोर्टफोलियो वेबसाइट नीचे दिया है, व्हाट्सअप पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, जहाँ चाहे वहाँ आप इसको शेयर कर सकते हैं। ओके, सो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल लगा होगा, क्योंकि Resume की ज़रूरत आज के डेट में सभी को है। कहीं भी आप जॉब करने जाओ वहाँ पे आपको Resume देना पड़ता है। आजकल तो वैसे ऑनलाइन ही Resume मांग लेते हैं, बाकी आप चाहें तो प्रिंट आउट इस Resume का निकलवा सकते हैं या फिर सीधा डायरेक्टली पीडीएफ भी सेंड कर सकते हैं। ओके, सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इसको शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching our video, have a nice day.